हेलो एब्रिबन नमस्ते वेलकम यह अपना इंग्लेश का मॉडल पेपर और इसके थर्ड पार्ट में आज अपने इसका जो सौट कंपोजिशन और लॉंग कंपोजिशन वाला भागे उसको उपन करेंगे तो एक बार देखे मैं आपको दिखा देता हूं कि हमने अभी तक क् और यह कोस्टिन फर्सट जो है अंसीन प्लेसिस का इसको हम कर चुक हैं इसके अलावा इसके क्वास्टिन आंसर्प्लेश भी हम कर चुके हैं और इसका जो second part था कल हमने second जो paragraph था उसको भी किया था और ये हम कर चुके हैं ठीक है अब देखिए next short composition में आपके total चार topic है उसमें से हमने एक topic कल किया था advertisement writing का राइट कि आपको कोई बस्तु बेच नहीं है तो उसको कैसे advertise करेंगे उसका एक draft तयार करना पड़ेगा आपको advertisement का आज की इस class में for example जैसे कि आपको कोई एक invitation मिला है और आप उस invitation को accept करें या फिर decline करें इस topic पर एक question आपसे पूछा जाएगा तो आज की class में देखो क्या है कि your friend रस्मी और रजट has invited you to attend the wedding ceremony of his or her brother आपको अपने भाई की साधी पर बुलाया गया है invite किया गया है रजट या रस्मी के त्वारा write an informal reply आपको एक informal reply देनी है expressing your inability to attend the ceremony कि आप उस ceremony को attend नहीं कर पाएंगे it means कि आपको decline करना invitation accept नहीं करना है तो आपको decline करने के लिए जो reply दिया जाता है वो reply लिखना है due to unavoidable reasons in about 80 words आप किसी अपरिहारे कारणों से इस ceremony को attend नहीं कर पाएंगे तो 80 सब्दों में आपको ये reply देना है तो आएए देते हैं कैसे देना है इसका एक complete format आप द्यान में रखिएगा कि भाई आप जो है यहाँ पे सबसे पहले देखो लिखना है आपको address लिखना है किसका अपना खुद का जैसे अपन लैटर राइटिंग लिखते न उसी तरीके से आपको इसको decline करना है ठ लिखेगा तो for example आप यहाँ पर कोई भी अपने हिसाब से लिख दीजिए जैसे 13 असोक कॉलोनी यह 13 क्या होता है यह house नंबर होता है जो भी वेक्ति जहां रहता है तो अपना मकान नंबर पहले लिखता है फिर अपने मकान का नाम लिखता है फिर उस महले का नाम लिखता ह है तो यहाँ पर आपने house number लिख दिया house number for example 13 उसके बाद आपने लिख दिया असोक कॉलोनी यह आपने अपने मौले का नाम लिख दिया और उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर भरतपूर लिख दिया यह अपने city का नाम हो गया और फिर आपने तारिक लिख दी 10 2024 ओके अब उसके बाद जिसको आपने जिसने आपको invite किया है और जिसको आप reply दे रहे हो तो आप लिखेंगे dear रस्मी आप यहाँ पर अपने हिसाब से dear रस्मी dear रजत दोनों में से कोई भी एक नाम लेखना है आप लिखेंगे सबसे पहले तो आपको क्या करना है उनको पर हमें invite किया इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद उसके बाद फिर आप उन्हें बदाई भी देंगे और कारण भी बताएंगे नहीं जाने का है ना सारी चीज़ें आपको लिखने तो आप लिखेंगे कि I thank you for your kind invitation to attend your brother's marriage on 12th March 2024 आप दो दिन पहले देखो reply दे र पाएंगे लेकिन आपने सबसे पहले क्या करना है कि उन्होंने जो invite किया है तो उनको thank you कहना है तो आपने कह दिया thank you for your kind invitation किस बात का invitation to attend your brother's marriage आपके भाई की साधी को attend करने के लिए कब 12 March 2024 को बट मैं नहीं आ पाऊंगा इसके लिए मैं sorry मांगता हूं तो आप देखो क्या inability to attend it लेकिन न आ पाने का कमुझे खैद है attend it मैं इसे attend नहीं कर पाऊंगा due to क्यों नहीं कर पाऊंगा इसका reason बताना है due to का मतलो होता है के कारण due to some unavoidable official work एक अपरिहार्य सरकारी कारे की कारण मैं नहीं आ पाऊंगा और वो कारे है मेरा quota में अब देखो sincere thanks for the invitation एक बार फ best wishes to animal for happy married life और animal को सुखे वैवाईक जीवन के लिए मसूप कामना है उसके बाद यह आपको ध्यार नखना please accept my best wishes यह पंक्ति आपको यहाँ पे लिखनी है और उसके बाद yours and nirmal जांगे इपना नाम लिख दिया तो यह बिलकुल simple सा format होता है letter का छोटा रूप है letter थोड़ा स होता है letter भी इसी टैप्स लिखा जाता है बड़ थोड़ा सा बड़ा होता है यह बिलकुल simple सा short सा होता है चलिए अब देखो next आगे आगे बढ़ते हैं हाँ अब एक और question है question number four put the following information in the form of a report in about hundred words यह है आपका पांच नमबर का topic चौथा जो प्रेशन आपका होगा दोनों मेंसे आपको कोई एक करना है तो आप best तरीके से कोई भी एक तयार कर लीजिए तो इसमें हम अभी देखेंगे कि एक report आप कैसे लिखेंगे आपने देखा होगा newspaper में जो जनरली जो news होती है जो भी समाचार होते है वो एक प्रकार के report होती है जो कि reporter के द्वारा भे इसका नाम होता है और फिर वहाँ पे debt लिकी हुई होती है और फिर उसके बाद वो होती है report छोटा सा समाचार तो वो report कहला थी बट यहाँ पे जो हम report लिखेंगे उसमें आपको इन सारी चीजों को include करना है क्या-क्या include करेंगे कि importance of water आपको पानी पर एक report तयार करनी है प importance of water लिखेंगे फिर आगे लिखेंगे shortage of water पानी की कमी फिर आपको लिखना awareness about water conservation पानी के सरक्षन के प्रती लोगों में जागरूगता पैदा करें and method of water conservation और फिर पानी को store करना पानी को सरक्षन करने क्या जो अलग-लग भिन-भिन विद्या है जैसे water harvesting है जो से store पानी को ट तो एक आपको ध्यान लखना word limit का 80 सब्दों से ज्यादा नहीं होनी चाहिए आप ऐसी एक report लिखें तो हमने देखो report आपको अच्छी तरह से बता देता हूं कि जब हम report लिखते हैं तो answer लिखो उसके बाद में आप लिखो पहले तो यह जो अपना heading होती है जो subject होता है जि करके आप उसको लिखेंगे तो चलो देखते हैं कि report कैसे लिखेंगे तो देखो यहाँ पर हमने सबसे पहले आपको तो लिखना है कि report on conservation of water पानी की सरक्षन पर एक report किसके द्वारा लिखी by unocool reporter बस यह आपको लिखना है आप चाहो तो यहाँ पर लिखो आप चाहो तो य आपको place का नाम लिखना है कि यह report है कहां कि किस इस्थान विखेंगे तो यह place लिखा जाता है और उसके बाद लिखी जाती है तारिक बस यह खास तो दो चीजों का ध्यानक ना इसमें कोई format नहीं इसको paragraph के रुप में लिखा जाता है बिल्कुल सिंपल सा तरीका है पूरे पांच नंबर आप ला सकते हो इंग्लिस में बच्चे जो टेंसन करते हैं कि सर इंग्लिस में नंबर नहीं आएंगे इंग्लिस ही सबसे ज़्यादा problem create करती है तो भाई इंग्लिस तो बिल्कुल भी problem create नहीं करती है आप छोटी छोटी चीज़ा होती ही जैसे short composition 4 नंबर का रिपोर्ट है paragraph राइटिंग है 5 नंबर की letter राइटिंग है 6 नंबर का अब आसानी से ला सकते हो थोड़ा थोड़ा आपको मेहनत अगर कर लेते हो और once in passes आते हैं grammar आती है बिल्कुल एक भी नंबर नहीं करतेगा grammar में तो तो आप देखो यहां से हम सुरू करते हैं तो अब बस इतना ही लिखना सन पीछे नहीं लिखना ध्यान लखना आगे अब देखो सुरू करते हैं कि रिपोर्ट एक्चुली होता क्या है जो घटना पहले हो चुकी है जो कोई भी activity हो चुकी है उसी के बारे में रिपोर्ट बनाई जाती कि भी ऐसा ऐसा हुसा हुआ अब जैसे मालीजी आपको annual function हुआ अब उस annual function पर आपको एक report तयार करनी है आपने अभी last जो है वो 26 जनवरी मनाया तो हो सकता है आपसे कहा जाए कि आप 26 जनवरी पर एक report लिखिए तो जो घटना करम हो चुका है उसके बाद आपको report लिखनी है for example जैसे science fair हुआ तो आपको science fair पर एक report लिखनी है हो सकता है और कोई किसी कारेकरम पर किसी भी topic पर आपको दिया जा सकता है तो उसके उपर आपको report बना नहीं तो घटना करम हो चुका होगा yesterday various social organizations conducted a campaign to create awareness among people अब पिछले देखो कि भाई कल अनिक विभिन संगठनों ने लोगों के बीच में एक campaign जो है वो start किया एक campaign conduct किया और उसमें लोगों में एक awareness जागरूकता फैलाने का प्रयास किया awareness nobody on earth can imagine life without water कि प्रत्वी पर पानी के बीना जीवन संभव नहीं है कोई भी पानी बीना पानी के जीवन की कलपना नहीं कर सकता due to due to shortage of water the problem has become very serious in azmir अब पानी की कमी की वज़ा से हमारे azmir में जो है वो इस्तती बहुत ही गंबिर है समस्या people are going to very distant places in search of water भाई अपना वैसे तो राजस्तान है दूर दूर से पानी लाना पड़ता है तो आप ये चीज़े लिख सकते का हमारे azmir में भी लोग पानी की तलास में दूर दूर तक चाहते है realizing the shortage and importance of water ये पानी की कमी और पानी के महतों को ध्यान में रखते हुए many people have started conserving water कहीं सारे लोगों ने तो पानी को store करना सुरू कर दिया है rain water is a gift from God अब ये बरसात का पानी जो है ये भगवान की तरफ से हमें एक उपहार है we should harvest it so that it can be utilized in summers हमें इसे store करना चाहिए ता कि हम इसे ग्रिस मरितु में काम में ले सके rain water may be used for toilets, washing cloths, cleaning flows, vehicles and watering plants etc तो ये जो rain water है जो बरसात का पानी है इसे हम कहां कहां पर use कर सकते हैं सारी चीजे हुई तो देखो सारी चीजे हमने इसमें जो जो point दिये थे ना और points को ध्यान में रखते हुए ये एक प्रकार से आपकी complete report हो गई तयार और इतना अगर आप लिख देते हैं तो आपके हो जाएंगे आपके पांच नमबर अब जैसे hundred words में लिखना होता अब line किनो आप कितने होई एक, दो, तीन, चार, पांच, चे, साथ, आट, नो, दस दस line होई एक line में तकरीबन 10 words होते हैं तो आपको 10, 11, 12 line लिख लिजए क्योंकि आपके सब्द कितने हैं उसके according आपको सब्द सीमा का ध्यान रखना है बाकी ऐसा नहीं है कि आप एक, एक word वहाँ पर गिनो और गिनकर के लिखो ऐसा नहीं करना है 5, 10, 15 सब्द उपर नीचे जा सकते हैं बड़े प्रस्ण में तो कोई problem नहीं है और जहां बिल्कुल छोटे होते हैं 20-30 line में आपको जहां पर 25-25 line में 30 line में लिखना होता है तो आपके 2-3 line में लिख सकते हैं तो देखो ये एक हुआ अपना एक report होई अब next आपना आएगा एक आपको यहां पर लिखना है एक paragraph ठीके क्योंकि ये जो अपना चौथा question है इसमें report लिखनी पड़ेगी और paragraph लिखना है दोनों में से कोई एक करना पड़ेगा दो आपको पूछे जाएंगे तो paragraph very simple है आपको अभी paragraph का मतला ऐसा नहीं single एक paragraph में लिखेंगे आप दो paragraph बनाईए चोटे-चोटे दो paragraph में बड़ी आसा लिख दीजिए actually वरनन करना होता है किसी भी घटना करम का जैसे school morning assembly हमारी जो प्रार्थना सभा होती है तो उस प्रार्थना सभा का आपको वरनन करना है क्या क्या होता है घंटी लगती है बच्चे क्लासों से line मना करके जो अपनी assembly area होता है वहाँ पर आते हैं और वहाँ पर प्रार्थना होती है भगवान की पूझा करते हैं, पूझा मतलब प्रार्टा करते हैं, भगवान से, कुछ speech दिए जाते है, कुछ motivational चीज़ें बताई जाते हैं, teachers के द्वारा, कुछ ethics बताई जाते हैं, principal के द्वारा भी चीज़ें बताई जाते हैं, फिर बच्चें फिर से class में जाते हैं, लाइन से जाते हैं ठीक है यह सारी चीज़े आपको इसमें लिखनी है तो देखो यहाँ पर हम लिखेंगे भाई कि morning जो अपना assembly होती है उसमें शुरुआत रहेंगे कि morning assembly is the most important feature of school curriculum where students learn the value of collective prayers and are exposed to the need to inculculate moral values तो अब देखें कि जो प्रातना इस तल जो होता है ना प्रातना सभा जो होती है हमारे विद्याले की किसे भी विद्याले की वो सबसे most important भाग होता है क्योंकि अगर प्रातना ही सही धंग से आपने नहीं करवा पाया हो तो दिन कैसे पूरा कैसे आपका चलेगा तो प्रार्तना सभा बहुत ही प्रवहाव साली होनी चाहिए प्रार्तना बहुत ही व्यवस्तर तरीके से होने चाहिए शुरुवात ही होती है तो पूरे अपने दिन की तो भही ये तो होती है इसमें जो moral values है नेतिक जो मुल्य है उसका भी यहाँ पर एक प्रकार से वो होता है क्योंकि morning prayer में देखो जैसे प्रसनोतरी होती है जैसे मान लिजे newspaper की reading होती है वहाँ पर और भी कोई moral story अगर आपको आती है तो वो बच्चों के द्वारा सुना ही जाती है तो बच्चों के एक प्रकार से यूँ कह सकते है overall यहाँ पर जो उसका development होता है वो उसको निखानने का एक मौका मिलता है इतने सारे बच्चों और teachers के सामने तो एक आध्यात मिक्ता के साथ हमारी सिक्षा की सुरुआत होती है प्रातन सबासे Classes hold assemblies on all five days It includes tracks on general knowledge and current affairs The assembly develops the innate talent of students and in an integral part of the school activities So student must reach the school premises before the commencement of the morning assembly तो भई यह इस तरीके से रहता है कि morning assembly में हम क्या क्या करता है जो भी अपना अपना morning assembly होती है उसका वर्णन आपको करना है तो देखो यह होता है एक paragraph writing यह भी hundred words में लिखनी है और यह भी होती है अपनी पांच नमबर की ठीक है? अब देखो next जो topic रहेगा अपना तो next topic में क्या है? कि यहाँ पर आपको एक letter लिखना है और letter जो है हमारा एक official letter होता है एक business letter होता है और एक letter to editor है मतलब application होती है ठीक है? तो यह अपन next class में करते हैं कैसे आपको करना है? तो इस तरीके से हम complete एक model papers को complete करने के बाद में फिर से जो topic wise अपन पढ़ रहे थे न जो हमने बीच में छोड़ दिया है वो topic wise अपन complete करेंगे और यह complete जो PDF है इस PDF को प्राप्त करने के लिए आप इस number पे message करेंगे मुझे WhatsApp message 9079-622-989 इस number पे आप मुझे WhatsApp message करेंगे तो आपको हमारे app का link मिल जाएगा हमारे website का link मिल जाएगा हमारे WhatsApp group का link Telegram channel का link का link मिल जाएगा आप आँ से इन्हें जोइन कर सकते हैं तो कैसे लगी यह class मुझे बताईएगा जरूर और मिलते हैं अगली class में तब तक के लिए जैहिन जैवाल